नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel commerce classes by Sumit में। दोस्तों, ये हमारी दूसरी वीडियो है BASICS OF ACCOUNTING, लेखांकन की मूल बातें। BASICS OF ACCOUNTING में सबसे पहले आप देखेंगे अकाउंटिंग यानी कि लेखांकन। Accounting is simply an art of record keeping and finding out the result thereof. अर्थात लेखांकन रिकॉर्ड रखने की और उसके परिणामों का पता लगाने की एक कला है। अब आप देखेंगे अकाउंटेंट यानी मुनीम और लेखापाल। Record each and every transaction, calculate profit and loss of business, indicates the financial position of the business. प्रत्येक लेन देन को रिकॉर्ड करें, लाभ और व्यवसाय के नुकसान की गणना करें, व्यवसाय की वित्तीय स्थिति का संकेत दे। इसे अकाउंटेंट कहते हैं। अब आप जानेंगे घटना और लेन देन, इवेंट एंड ट्रांजैक्शन। घटनाओं को हम रिकॉर्ड नहीं करते हैं और लेन देन को हम रिकॉर्ड करते हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से हम समझते हैं। पहला जो लाइन है वो बोल रहे, बोल रहा है Mister X started business with capital of rupees forty thousand. यह एक ट्रांजैक्शन है क्योंकि इसमें पैसे की बात की गई है, पैसे का लेन देन हुआ है। सेकेंड लाइन है paid salaries to staff rupees five thousand. इसमें भी रुपए के लेन देन की बात हुई है तो ये भी एक ट्रांजैक्शन है। Placed an order to Agarwal and company for goods of rupees twenty thousand. इसमें सिर्फ एक ऑर्डर प्लेस किया गया है, न कि पैसे का लेन देन हुआ है, तो ये एक घटना है। Open a bank account by depositing rupees एक हज़ार। इसमें पैसे के लेन देन की बात हुई है तो ये एक ट्रांजेक्शन है। Mister B Sen Sen Mister B Sen general manager resign from the organisation. उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन में से रिजाइन किया है तो ये एक घटना है, न कि transaction. Received interest from bank rupees five thousand, rupees five hundred, पाँच सौ रुपये हमें इंटरेस्ट के प्राप्त हुए हैं तो ये एक ट्रांजेक्शन है, घटना नहीं है। Typed a letter to be submitted to bank, एक बैंक के लिए एक लेटर टाइप किया गया है, ये एक घटना है, न कि ट्रांजेक्शन है। Purchased a ticket of India Australia cricket match for rupees five hundred, ये एक ट्रांजेक्शन क्यों, यह एक ट्रांजेक्शन है क्योंकि इसमें पैसे के लेन देन की बात हुई है। तो दोस्तों, आपको BASICS OF ACCOUNTING समझ में आ गई होगी। अगर कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। Thank you.